मैं Deepak Mishra अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे हैं general studies और आज हम बात करेंगे general studies से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। इस सेट में मैंने 50 क्वेश्चन का कलेक्शन किया है। इसमें साथ साथ में आप सॉल्व करते चलिए, साथ ही मैं इसके आंसर भी बताता चलूँगा और आप देखिए कि आगामी परीक्षाओं के लिए आपकी क्या तैयारी है। ये जो प्रश्न होंगे ये सभी तरह के एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण है और इसमें मैंने उन्हीं प्रश्नों का संकलन किया है जो पिछले परीक्षाओं में पूछे गए हैं और भविष्य में इससे प्रश्न आने की संभावना है। हमारे यहाँ जो विद्यार्थी तैयारी करते हैं उनको ये मैंने व्हाट्सएप में पहले ही दे दिया था क्वेश्चन, उन्होंने सॉल्व किया है, तो वह भी विद्यार्थी जो है वो अपने आंसर को चेक करते भी चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क सार्वजनिक मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क सार्वभौमिक मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? Option A Mahatma Gandhi, option B Jawaharlal Nehru, option C Subhash Chandra Bose और ऑप्शन डी जो है यह है सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो आपका आंसर क्या होगा देख लीजिए आप पहले। जी हाँ, सही जवाब है, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जवाहरलाल नेहरू। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा तथा कुंजी की संज्ञा प्रदान की गई है? संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा तथा कुंजी की संज्ञा प्रदान की गई है? ऑप्शन ए प्रस्तावना, ऑप्शन बी मौलिक अधिकार, ऑप्शन सी राज्य के नीति निर्देशक तत्व और ऑप्शन डी संविधान के सभी अनुच्छेद। आपका आंसर क्या होगा? तो जी हाँ, इसका आंसर हो जाएगा संविधान की प्रस्तावना। ऑप्शन नंबर ए जो होगा ये इसका सही जवाब होगा। अगर सिर्फ संविधान की आत्मा देता तो संविधान की आत्मा बी आर अंबेडकर ने कहा था अनुच्छेद 32 यानी कि मौलिक अधिकार को, लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजन के लिए दिया हुआ है आपको कि आत्मा तथा कुंजी की संज्ञा किसने दी। तो आत्मा तथा कुंजी की संज्ञा दी जाती है क्योंकि संविधान का की यानी कि कुंजी कहा जाता है प्रस्तावना को, तो सही जवाब होगा यहाँ पर प्रस्तावना। आते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है, प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मताधिकार का अधिकार प्रदान करता है कहलाता है। प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मताधिकार का अधिकार प्रदान करता है वह क्या कहलाता है? ऑप्शन ए पंथ निरपेक्षता, ऑप्शन बी प्रजातंत्र, ऑप्शन सी समाजवाद और ऑप्शन डी गणतंत्र।
तो इसमें आपको कंफ्यूजन होगा दो ऑप्शन में, प्रजातंत्र और गणतंत्र को लेकर के। तो गणतंत्र जो है ये एक ऐसी शासन प्रणाली को कहा जाता है जहाँ पर शासन का प्रमुख जो होता है ये जनता के द्वारा निर्वाचित होता है, और प्रजातंत्र वह व्यवस्था है जिसमें जो जनता का, जनता के लिए और जनता के द्वारा शासन होती है। यानी मताधिकार जो हम लोगों को मिलता है, आप समझ ही गए होंगे, मिलता है हमें प्रजातंत्र के द्वारा। यानी कि यहाँ पर हमारा जो एक्यूरेट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन बी, प्रजातंत्र। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? भारतीय संविधान का अभिभावक या गार्जियन जो है ये कौन है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी सुप्रीम कोर्ट और ऑप्शन डी निर्वाचन आयोग। तो ये बहुत ही आसान प्रश्न है, इसका आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा option number C supreme court. Supreme court जो होता है इसे भारतीय संविधान के अभिभावक की संज्ञा दी जाती है, क्योंकि संसद को संसद को संविधान में संशोधन का अधिकार है, लेकिन इस वैधता को देखने का अधिकार जो है ये सुप्रीम कोर्ट को है। और कहा भी गया है कि न्यायपालिका जो है ये संविधान के संरक्षक के रूप में काम करेगी, इसीलिए संविधान का अभिभावक या संरक्षण जो है ये होगा कोर्ट, और कोर्ट में भी सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? ऑप्शन ए है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन बी है कनाडा, ऑप्शन सी है संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑप्शन डी है ब्रिटेन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ऑस्ट्रेलिया। तो समवर्ती सूची की अवधारणा जो है ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। हमारे देश में तीन अनुसूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इसमें समवर्ती सूची जिस पर केंद्र और राज्य दोनों को कानून बनाने का अधिकार होता है, ये प्रावधान लिए गए हैं ऑस्ट्रेलियाई संविधान से। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, मूल भारतीय संविधान कितने अध्यायों में विभक्त है? मूल भारतीय संविधान कितने अध्यायों में, अध्याय का मतलब यहाँ पे भाग से है, कितने भागों में विभक्त है? ऑप्शन ए 16, ऑप्शन बी 24, ऑप्शन सी 25 और ऑप्शन डी है 22। तो यहाँ पर जो आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 22। मूल भारतीय संविधान जो है ये कुल 22 भागों में विभक्त था। आते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हमारा है, किस अधिनियम को संविधान की किस किसी अनुसूची में शामिल करने पर उसकी वैधता को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है? यानी कि इसमें पूछ रहा है कि किस अनुसूची में शामिल जो है ये विधान को न्यायपालिका में चुनौती नहीं दी जा सकती है, यानी इसमें से कौन सी अनुसूची में अगर किसी कानून को शामिल कर दिया जाए तो वो न्याय न्यायिक क्षेत्राधिकार से बाहर हो जाता है। ऑप्शन ए है पांचवी अनुसूची, ऑप्शन बी है छठी अनुसूची, ऑप्शन सी है आठवीं अनुसूची और ऑप्शन डी है नवी अनुसूची। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नवी अनुसूची। यदि किसी विधान को नवी अनुसूची में शामिल कर दिया जाता है तो वह न्यायपालिका के क्षेत्राधिकार से बाहर हो जाता है और न्यायालय उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद सत्रह, ऑप्शन बी है अनुच्छेद उन्नीस, ऑप्शन सी है अनुच्छेद तेईस और ऑप्शन डी है अनुच्छेद चौबीस। इसमें अनुच्छेद तेईस और चौबीस जो है ये शोषण के विरुद्ध अधिकारों से संबंधित मौलिक अधिकार है, इन्हीं दोनों को कन्फ्यूजन होता है। तो यहाँ पे बात है बाल श्रम, तो बाल श्रम को प्रतिबंधित किया गया है छः से चौदह वर्ष के आयु के बच्चों के लिए। तो चौदह में चार आता है, तो यहाँ पर अनुच्छेद चौबीस में भी चार आता है। तो इससे एक क्लू बना लीजिए कि जहाँ पर बाल श्रम की बात आएगी वहाँ पर होगा अनुच्छेद चौबीस। तो जो मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है, इस प्रश्न का आंसर जो है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अनुच्छेद चौबीस। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस वर्ष सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया? निम्नलिखित में से किस वर्ष सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ तिहत्तर, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ चौहत्तर, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ पचहत्तर और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ छिहत्तर। तो इसका आंसर जो हो जाएगा ये क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उन्नीस सौ पचहत्तर। जो सिक्किम है, सिक्किम को राज्य के रूप में मान्यता मिली थी 1975 में। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है?
किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद पाँच, ऑप्शन बी है अनुच्छेद नौ, ऑप्शन सी है अनुच्छेद दस और ऑप्शन डी है अनुच्छेद ग्यारह। अभी जो कैब आया हुआ है, कैब को लेकर के ये प्रश्न हिट हो सकता है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान करती है। तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद ग्यारह, यानी कि एक्यूरेट ऑप्शन हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अनुच्छेद ग्यारह जो है ये संसद को नागरिकता प्रावधानों को संचालित करने के लिए विधान बनाने का अधिकार प्रदान करती है। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, अब अगला प्रश्न हमारा जो है ये हिस्ट्री से संबंधित है। सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले थे? सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले थे? A Surkotada, B Banawali, C Manda और डी कालीबंगा। तो इसका जो सही जवाब होगा ये होगा option number A Surkotada. Sindhu घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष जो है ये सुरकोटदा से मिले थे और गेंडे के अवशेष जो थे ये आमरी से मिले थे और ऊंट के अवशेष जो थे ये कालीबंगा से मिले थे। अब आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हमारा है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम देवता को समर्पित है? ऋग्वेद का कौन सा मंडल सोम देवता को समर्पित है? ऑप्शन ए है सातवां मंडल, ऑप्शन बी है आठवां मंडल, ऑप्शन सी है नौवां मंडल और ऑप्शन डी है दसवां मंडल। काफ़ी आसान है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नवा मंडल। ऋग्वेद का नवा मंडल सोम देवता को समर्पित है। अगर आप दसवां मंडल सोच रहे हैं तो दसवां मंडल नहीं होगा। दसवें मंडल में चातुर्वार्णिक व्यवस्था यानी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का उल्लेख है और नवा मंडल जो है ये सोम देवता को समर्पित है। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा शासक सिकंदर का समकालीन था? निम्नलिखित में से कौन सा शासक मगध का मगध सॉरी सिकंदर का समकालीन था? यानी जब सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था उसमें मगध पर कौन सा शासक राज कर रहा था? प्रश्न ये है। ऑप्शन ए है महापद्मनंद, ऑप्शन बी है घननंद, ऑप्शन सी है सुकल्प और ऑप्शन डी है चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसका जो आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि घननंद। सिकंदर के आक्रमण के समय मगध का शासक जो था ये था घननंद। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है, जातक किसका ग्रंथ है? जातक किसका ग्रंथ है? ऑप्शन ए शैव, ऑप्शन बी बौद्ध, ऑप्शन सी वैष्णव और ऑप्शन डी जैन। तो हम लोगों ने अभी अभी बौद्ध धर्म कंप्लीट किया है, तो जातक जो है ये ग्रंथ है बौद्ध संप्रदाय का, यानी एक्यूरेट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बौद्ध। ठीक है, और ये जो जातक है, जातक में बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाओं का उल्लेख है। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हम लोगों का है, निम्नलिखित में से किस राज्यादेश में अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है? निम्नलिखित में से किस राज्यादेश में अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है? Option A Kalsi, option B Rummindei, option C Vishisht Kalinga Rajyadesh और ऑप्शन डी मास्की अभिलेख। क्वेश्चन को थोड़ा सा आसान कर देता हूँ। क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस अभिलेख में अशोक का नाम अशोक मिलता है? अशोक का व्यक्तिगत नाम जो है ये अशोक है, तो ये किस अभिलेख में मिलता है? तो अशोक के अशोक नाम दो अभिलेखों में मिले हैं, एक है गुर्जरा अभिलेख और दूसरा है मास्की अभिलेख। यहाँ गुर्जरा दिया नहीं है, इसीलिए सही जवाब हम लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मास्की अभिलेख। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, वह रोमन सम्राट ऑगस्टस की भांति सावधान था कि वह दूसरों की तरह शक्तिशाली न लगे और वह दूसरों के स्तर से अधिक न लगे। यह संदर्भ किसका है? एक कथन दिया गया है और ये पूछ रहा है कि यह कथन किस शासक के संबंध में कहा गया है। Option A Babur, option B Ibrahim Lodi, option C Bahlol Lodi, option D Jalaluddin Khilji. तो यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बहलोल लोदी। ठीक है, आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, इल्तुतमिश द्वारा बनवाया गया अतारिकन दरवाजा जो कि अकबर के बुलंद दरवाजे का प्रेरणा स्रोत बना स्थित है। इल्तुतमिश ने बनवाया था अतारिकन दरवाजा, जिसकी प्रेरणा के स्वरूप अकबर ने बाद में बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया। यहाँ पे क्वेश्चन है कि ये अतारिकन दरवाजा कहाँ स्थित है? Option A Delhi, option B Lahore, option C Ajmer और ऑप्शन डी नागौर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन डी नागौर। और नागौर कहाँ पर है? तो नागौर है राजस्थान में। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा? विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा? ऑप्शन ए है कुतुब कुली शाह, ऑप्शन बी है कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन सी है इस्माइल आदिल शाह और ऑप्शन डी है प्रताप रुद्र गजपति। तो इसका सही जवाब जो होगा ये होगा option number A Qutub Quli Shah. यानी कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध जो है ये लड़ा था कुतुब कुली शाह के साथ में। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, वह सूफी संत कौन था जो यह मानता था कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का मार्ग है? वह सूफी संत कौन था जो यह मानता था कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का मार्ग है? Option A Moinuddin Chishti, option B Baba Farid, option C Bakhtiyar Kaki, option D Ubaidullah Ahrar. तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Moinuddin Chishti. Khwaja Moinuddin Chishti, इनकी दरगाह भी बार बार पूछी जाती है, तो इनकी दरगाह जो है ये अजमेर शरीफ में है। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? Option A Birbal, option B Todarmal, option C Jaisingh और ऑप्शन डी मुल्ला दो प्याजा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B Todarmal. Todarmal Akbar की सेवा में आने के पहले जो था ये शेरशाह की सेवा में था। इसके गुणों से प्रभावित होकर के अकबर ने इसे अपनी सेवा में रखा और भू राजस्व सुधारों का दायित्व तो इसे सौंपा था। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार कर लिया? वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार कर लिया? Option A Francis de Almeida, option B Alfonso de Albuquerque, option C Vasco da Gama और option D Roberto de Nobili. तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये होगा अल्फांसो डी अल्बुकर्क, यानी कि एक्यूरेट ऑप्शन होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न हमारा है, इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? Option A Agra, option B Lucknow, option C Patna और ऑप्शन डी इलाहाबाद। तो इसका जो सही आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लखनऊ। आप में से बहुत से लोगों को इलाहाबाद भी लग रहा होगा, लेकिन इमामबाड़ा स्थित जो है ये है लखनऊ में। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? ऑप्शन ए 1813 के चार्टर अधिनियम से, ऑप्शन बी 1835 के मैकाले के मिनट से, अठारह सौ, ऑप्शन सी अठारह के हंटर आयोग से, ऑप्शन डी अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच से। तो इसका सही जवाब जो होगा ये होगा 1835 के मैकाले मिनट से। ठीक है, भारत में जो आधुनिक शिक्षा यानी अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत हुई थी ये हुई थी मैकाले शिक्षा प्रस्ताव से। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, गुलामगिरी के लेखक कौन थे? एक पुस्तक है गुलामगिरी, पूछ रहा है इसके लेखक कौन थे? Option A Ambedkar, option B Jyotiba Phule, option C Mahatma Gandhi, option D Periyar. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ज्योतिबा फुले। गुलाम गुलामगिरी के लेखक जो हैं ये अंबेडकर और महात्मा गांधी नहीं, ये हैं ज्योतिबा फुले। आइए बढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, 1919 के अधिनियम में द्वैध शासन की अवधारणा को जिस व्यक्ति से जिस व्यक्ति ने हमें परिचित कराया वो कौन थे? 1919 के अधिनियम में द्वैध शासन की अवधारणा से जिस व्यक्ति ने परिचित कराया वो कौन थे? Option A Montagu, option B Tej Bahadur Sapru, option C Minto और ऑप्शन डी चैम्सफोर्ड। तो यहाँ पर जो होगा ये हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी यानी कि लॉर्ड चैम्सफोर्ड। 1909 का एक्ट जो था इसे मार्ले मिंटो एक्ट के नाम से जाना जाता था। इसमें सांप्रदायिक निर्वाचन की शुरुआत हुई थी, जबकि 1919 के एक्ट को मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार एक्ट के नाम से जाना जाता है और इसी एक्ट में भारत को पहली बार द्वैत शासन प्रणाली से परिचित कराया गया था। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है, भूगोल का जनक किसे माना जाता है? भूगोल यानी जियोग्राफी सब्जेक्ट का फादर किसे माना जाता है? Option A Herodotus, option B Hippocrates, option C Eratosthenes और ऑप्शन डी जो होगा ये होगा हिकैटियस। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा ये होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि हिकैटियस। आप में बहुत लोगों को लग रहा होगा कि इसके फादर ऑफ ज्योग्राफी जो होंगे ये इरेटोस्थेनीज होंगे, लेकिन इरेटोस्थेनीज नहीं है, ये हिकैटियस है फादर ऑफ ज्योग्राफी। और इरेटोस्थेनीज जो थे भूगोल को एक अलग विषय के रूप में स्थापित करने का श्रेय जो है ये जाता है इरेटोस्थेनीज को। अगर कभी इस तरह का प्रश्न आएगा तो उसका सही जवाब इरेटोस्थेनीज होगा। आइए अब चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है? बहुत आसान है, ब्लू प्लेनेट के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए है शनि, ऑप्शन बी है पृथ्वी, ऑप्शन सी है शुक्र और ऑप्शन डी है प्लूटो। तो आप लोग जानते हैं कि ब्लू प्लेनेट के नाम से या नीला ग्रह के नाम से हम लोग जानते हैं ऑप्शन नंबर बी यानी कि पृथ्वी को, और इसका कारण है पृथ्वी पर जल की उपस्थिति। आते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है, पृथ्वी ग्रह की संरचना में प्रवार, हिंदी शब्द है, अंग्रेजी में इसे कहते हैं मेंटल, के नीचे क्रोड निम्नलिखित में से किस एक से बना है? यहाँ सीधा क्वेश्चन है कि क्रोड जो है ये किस तत्वों से बना है? ऑप्शन ए है एल्युमिनियम, ऑप्शन बी है क्रोमियम, ऑप्शन सी है लौह और ऑप्शन डी है सिलिकॉन। तो हम लोग जानते हैं कि पृथ्वी की तीन परतें हैं, क्रस्ट, मेंटल, कोर। सियाल, सीमा, निफे से ये मिलकर बना है और जो कोर है ये निफे से बना है, निफे यानी निकेल और फेरस। तो निकेल यहाँ है नहीं, फेरस, फेरस को हिंदी में कहते हैं लोहा। तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि लौह। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, महाद्वीपीय प्रवाह का सिद्धांत किसने दिया? महाद्वीपीय प्रवाह का सिद्धांत किसने दिया? ऑप्शन ए है प्रॉट, ऑप्शन बी वैगनर, पूरा नाम इनका Alfred Wegener, option C Holmes और ऑप्शन डी ग्रेगरी। <coughs> तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा अल्फ्रेड वैगनर यानी ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी यानी महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत जो देने वाले थे ये थी अल्फ्रेड वैगनर। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, जब ग्रीनविच मध्यान्ह, जब ग्रीनविच में मध्यान्ह है, यानी पूछ रहा है कि जब ग्रीनविच जो है इंग्लैंड में, यहाँ पर दोपहर है, दिन के 12 बजे है, एक जगह का स्थानीय समय 5 बजे साय है, निम्नलिखित में से वह कौन सा यमयोत्तर है जिस पर वह स्थान है? पूछ रहा है क्वेश्चन कि अगर ग्रीनविच में दिन के 12 बजे हैं तो उसी समय एक जगह शाम के 5 बजे हैं, तो वह स्थान कौन से देशांतर पर स्थित है? ऑप्शन ए है 75 डिग्री पूर्व, ऑप्शन बी 75 डिग्री पश्चिम, ऑप्शन सी 150 डिग्री पूर्व और ऑप्शन डी 150 डिग्री पश्चिम। मैंने ज्योग्राफी का जो क्लास लिया था उसमें बहुत डिटेल से ये बताया है, तो जो स्टूडेंट्स क्लास किए हैं उनसे तो ये आसानी से बन जाएगा। सबसे पहली बात कि यहाँ पर पूर्व होगा या पश्चिम होगा, इसे आप लोग पहचान सकते हैं। अगर कोई स्थान ग्रीनविच से अगर ग्रीनविच से अगर पूर्व की दिशा में है, ठीक है, यानी ग्रीनविच से अगर हम सूर्य की दिशा में बढ़ेंगे तो उसका जो समय होगा ये प्लस में होगा, और अगर पश्चिम की तरफ जाएंगे तो समय जो होगा ये माइनस में होगा। तो यहाँ पर बोल रहा है कि शाम के पाँच बजे हैं, यानी बारह के बाद एक दो तीन चार पाँच, यानी पाँच घंटे यहाँ प्लस हो रहे हैं, पाँच घंटे बढ़ रहे हैं। इस तरह अगर सुबह का पाँच होता तो पाँच घंटा माइनस होता, तो यहाँ प्लस में है, यानी कि वो जगह किधर होगा, पूर्व की दिशा में होगा। तो यहाँ पे दो ऑप्शन हमारे पास बच गए, एक 75 डिग्री पूर्व और एक हो जाएगा 150 डिग्री पूर्व, इन्हीं दोनों में से कोई होगा। तो इसका सही जवाब जो होगा ये होगा ऑप्शन नंबर ए 75 डिग्री पूर्व। इसको हम लोग मैथमेटिकल फार्मूला से निकालेंगे। मैंने जो है ये क्लास में बहुत अच्छे से समझाया है, और अगर आप लोगों को इसको निकालने में परेशानी हो रही है तो आप लोग कमेंट करके बोलिए, मैं इस पर एक छोटा सा वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा कि किस तरह से हम लोग देशांतर के आधार पर किसी देश का स्थानीय समय ज्ञात करते हैं। चूँकि समय की बाउंडिंग है, वीडियो ऐसे भी लंबा हो रहा है, 50 क्वेश्चन का एनालिसिस करना है तो लंबा हो जाएगा। तो जिस जिस प्रश्न में आपको दिक्कत आएगी आप लोग उस प्रश्न को मुझे बताइए कमेंट करके, मैं उस पर एक छोटा छोटा वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा। तो चलिए आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, कालीमंतान जिस द्वीप का अंग है वह है। पूछ रहा है कि कालीमंतान किस द्वीप का पार्ट है, किस द्वीप का अंग है। Option A Honshu, option B Borneo, option C Cuba और ऑप्शन डी है मेडागास्कर। तो इसका सही आंसर जो होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बोर्नियो। यानी कालीमंतान जो है ये बोर्नियो द्वीप का अंग है। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, तकलामाकन मरुस्थल किस देश में स्थित है? तकलामाकन मरुस्थल किस देश में स्थित है? Option A Kazakhstan, option B Turkmenistan, option C Uzbekistan और ऑप्शन डी चीन। तो इसका सही आंसर जो होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि चीन। हो गया। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, सियाचिन है डैश। सियाचिन है डैश। सियाचिन क्या है पूछ रहा है। ऑप्शन ए भारत तथा पाकिस्तान के बीच का हिमनद सीमांत क्षेत्र, मतलब भारत और पाकिस्तान के बीच का glacier border area. Option B Bharat तथा चीन के मध्य का मरुस्थलीय सीमांत क्षेत्र। ऑप्शन सी भारत तथा चीन के बीच का सीमांत क्षेत्र और ऑप्शन डी भारत तथा म्यांमार के बीच का सीमांत क्षेत्र। तो इसका आंसर जो है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये भारत तथा पाकिस्तान के बीच का जो है ये हिमनद का सीमांत क्षेत्र है। मतलब हिमनद सियाचिन जो है ग्लेशियर है जो भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पर स्थित है। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? मतलब भारत का इन श्रेणियों को दी गई है चार श्रेणियां, इसमें कौन सा सबसे करंट है, सबसे नई है? Option A Sahyadri, option B Aravalli, option C Satpura और ऑप्शन डी है हिमालय। तो हम लोग जानते हैं कि हिमालय जो है ये एक नवीन वलित पर्वत है, तो इसका भी सही जवाब जो हो जाएगा ये हो जाएगा हिमालय। हिमालय की उत्पत्ति पर भी अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं छोटा सा वीडियो एक अपलोड कर दूंगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस एक नदी पर अवस्थित है? Option A Beas, option B Chenab, option C Ravi और ऑप्शन डी सतलज। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चिनाब पर। आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? ऑप्शन ए प्राथमिक क्षेत्र, ऑप्शन बी द्वितीय क्षेत्र, ऑप्शन सी तृतीय क्षेत्र और ऑप्शन डी सभी असत्य। तो हम लोग जानते हैं कि भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान वर्तमान में है तृतीय क्षेत्र यानी सेवा क्षेत्र का।
बढ़ते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय होती है क्वेश्चन मार्क। किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय होती है क्वेश्चन मार्क। ए सरकार का वार्षिक राजस्व, ऑप्शन बी उत्पादन कार्यों का योगफल, ऑप्शन सी सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों का अधिशेष और ऑप्शन डी निर्यात में से आयात घटाकर। तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा उत्पादन कार्यों का योगफल, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब होगा। क्योंकि अगर हम लोग राष्ट्रीय आय की परिभाषा देखें तो राष्ट्रीय आय से तात्पर्य जो है ये किसी जो देश की जो भी आमदनी होती है उसको हम राष्ट्रीय आय कहते हैं और ये निकाला जाता है उत्पादन कार्यों को जोड़कर, यानी किसी देश के द्वारा देश की सीमा के भीतर और देश की सीमा के बाहर एक वित्तीय वर्ष के अंदर उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं के अंतिम मौद्रिक मूल्य को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। इसके लिए हम लोग जीडीपी, जीएनपी, जीएनएनपी वगैरह वगैरह जो हम लोग देखे हैं, इससे आप समझ सकते हैं इसको। इसके लिए भी अगर आप वीडियो चाहते हैं तो फिर मुझे कमेंट कीजिएगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, भारत में किसे बैंकों का bank कहा जाता है? मुझे लगता है पूरे सेट का सबसे आसान क्वेश्चन है। भारत में बैंकों का bank किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए भारतीय रिजर्व bank, ऑप्शन बी भारतीय state bank, option C bank of India और option D central bank of India. तो इसका जो एक्यूरेट आंसर है आप लोगों को सबको पता है कि ये कहा जाता है आरबीआई यानी कि रिजर्व bank ऑफ इंडिया। चलिए आते हैं अब अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा वैकल्पिक धन का उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन सा वैकल्पिक धन यानी ऑप्शनल मनी का एग्जाम्पल है? Option A currency note, option B सिक्के, ऑप्शन सी चेक और ऑप्शन डी बॉन्ड। यहाँ पे कंफ्यूजन दो चीज़ों को लेकर होगा, एक चेक और दूसरा बॉन्ड। तो यहाँ पे आंसर जो हो जाएगा इसका सही ये हो जाएगा चेक। तो चेक जो है ये ऑप्शनल मनी यानी कि वैकल्पिक धन का एग्जाम्पल है। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज केरल में बहुतायत से मिलता है? निम्नलिखित में से कौन सा खनिज केरल में बहुतायत से मिलता है? ऑप्शन है टीन, ऑप्शन बी है अभ्रक, ऑप्शन सी है मैग्नीज और ऑप्शन डी है मोनोजाइट। तो इसमें से गैस कीजिए आप कौन सा सही जवाब होगा। तो जी हाँ, आपका गैस सही है और ये सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मोनोजाइट। और जिनका जवाब गलत है वो लोग ध्यान में रख लीजिए कि केरल में बहुतायत से मिलने वाली खनिज है मोनोजाइट। आते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय जूट उद्योग के लिए मुख्य प्रतिद्वंदी कौन है? भारतीय जूट उद्योग के लिए मुख्य प्रतिद्वंदी मेन कंपटीटर कौन है? ऑप्शन ए चीन, option B Nepal, option C Bangladesh और ऑप्शन डी जापान। हर जगह पर भारत के लिए कंपटीटर चीन है, लेकिन यहाँ पर चीन नहीं है। यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बांग्लादेश, क्योंकि आज़ादी के बाद भारत का लगभग 80% से भी अधिक जो जूट क्षेत्र था ये बांग्लादेश यानी कि पूर्वी पाकिस्तान में चला गया था और अब पूर्वी पाकिस्तान बन चुका है बांग्लादेश, यानी कि भारत का मुख्य जो जूट का कंपटीटर है ये है बांग्लादेश। आते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित क्रांति के दौरान मोटे अनाजों तथा दलहन का उत्पादन डैश, यानी पूछ रहा है हरित क्रांति के दौरान हरित क्रांति का दलहन और मोटे अनाजों पर क्या प्रभाव पड़ा। ऑप्शन ए तेजी से बढ़ा, ऑप्शन बी घटा, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहा और ऑप्शन डी तीन गुना बढ़ गया। तो यहाँ पर जो सही जवाब होगा ये होगा उत्पादन घट गया। यहाँ पे जो सही आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि घटा, क्योंकि हरित क्रांति के दौरान गेहूं के उत्पादन में जो है ये तीन गुनी वृद्धि हुई, चावल का उत्पादन स्थिर रहा और दलहन और मोटे अनाजों का उत्पादन पहले से भी कम हो गया था, यानी हरित क्रांति में दलहन और मोटे अनाजों के उत्पादन में ह्रास हुई। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय रेलवे किस प्रकार की रेल लाइनों का उपयोग करती है? भारतीय रेलवे किस प्रकार की रेलवे लाइनों का प्रयोग करती है? ऑप्शन ए है ब्रॉड गेज, ऑप्शन बी है मीटर गेज, ऑप्शन सी है नैरो गेज, ऑप्शन डी है सभी। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सभी, क्योंकि अभी भी पूर्वोत्तर और पहाड़ी क्षेत्रों में नैरो गेज और मीटर गेज का उपयोग होता है। जनरली अब सब जो लाइनें हैं ये चौड़ी लाइनें यानी ब्रॉड गेज हो चुकी है, परंतु अभी भी कुछ क्षेत्र हैं जहां पर मीटर गेज और नैरो गेज का प्रयोग होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे एक्यूरेट आंसर होगा। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र सरकार की आय का स्रोत नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र सरकार की आय का स्रोत नहीं है? इसमें ध्यान देना है कि ये स्रोत जो दिए गए हैं आय, इसमें कौन सी केंद्र सरकार की इनकम का सोर्स नहीं है। ऑप्शन ए उत्पाद शुल्क, ऑप्शन बी आयकर, ऑप्शन सी व्यापार कर और ऑप्शन डी है कॉरपोरेट कर। तो यहाँ पर जो सही जवाब होगा ये हो जाएगा व्यापार कर। व्यापार कर जो है ये केंद्र सरकार की आय का स्रोत नहीं है। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न हमारा है, कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है तमिलनाडु और ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो यहाँ पे जो सही आंसर हमारा होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आंध्र प्रदेश। कुचिपुड़ी जो है ये संबंधित है आंध्र प्रदेश से। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सुविख्यात ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध किस घराने से है? सुविख्यात ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध किस घराने से है? तो ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का बताना है कि इनमें से चारों में से कौन से घराने में ये संबंधित हैं। ऑप्शन ए है बनारस घराना, ऑप्शन बी है जयपुर घराना, ऑप्शन सी है लखनऊ घराना और ऑप्शन डी है सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बनारस घराना, यानी कि ठुमरी गायिका गिरिजा देवी बनारस घराने से संबंध रखती हैं। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, शिंतो कहाँ का मूल धर्म है? शिंतो एक धर्म है, ये कहाँ बाई ओरिजिन कहाँ का धर्म है, मूल रूप से ये कहाँ का धर्म है? ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है जापान, ऑप्शन सी है सिंगापुर और ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलिया। तो इसका सही जवाब, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जापान, यानी कि शिंतो धर्म जो है ये मूल रूप से जापान का धर्म है। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा है, होली अभी अभी बीती है, होली से रिलेटेड क्वेश्चन है। लठमार होली किस स्थान पर खेली जाती है? लठमार होली एक विशेष प्रकार की होली होती है जिसमें देवर भाभी को रंग लगाने का प्रयास करते हैं और भाभी लाठियों से देवरों को पीटती है, इसे कहते हैं लठमार होली। तो लठमार होली किस स्थान पर खेली जाती है? Option A Lucknow, option B Banaras, option C Mathura और ऑप्शन डी है अमृतसर। तो इसका सही जवाब जो होगा ये होगा ऑप्शन नंबर सी मथुरा। तो मथुरा में जो है ये लठमार होली खेली जाती है। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? जोड़े दिए गए हैं, गलत जोड़ा बताना है। Option A Borobudur Indonesia, option B Angkor Wat Cambodia, ये बोरोबुदुर मंदिर है, अंकोर वाट भी एक मंदिर है। उसके बाद सी है दांत का मंदिर, ये दांत देवी का मंदिर म्यांमार। ऑप्शन डी मीनाक्षी मंदिर भारत। तो इसमें जो रॉन्ग जोड़ा है वो है दांत देवी का मंदिर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी ये जोड़ा गलत है। दांत देवी का मंदिर जयपुर भारत में स्थित है। आते हैं अपने आज के लास्ट क्वेश्चन पर।
लास्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत की सबसे प्राचीन लिपि कौन सी है? भारत की सबसे प्राचीन लिपि कौन सी है? Option A Sindhi, option B Kharosthi, option C Prakrit और ऑप्शन डी ब्राह्मी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिंधी। तो सिंधी जो है ये भारत की सबसे प्राचीन लिपि है। सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से याद रख लीजिए, जब इतिहास पढ़ते हैं तो सिंधु घाटी से पढ़ते हैं तो सिंधु घाटी से जोड़ लीजिए सिंधी। तो एक्चुअली मैं सो उसका ऐसा कोई रिलेशन नहीं है, तो सिंधु और सिंधी को एक कोइंसिडेंट में बना रहा हूँ ताकि आप इसे याद रख सकें। भारत की सबसे प्राचीन जो लिपि है ये सिंधी है। ये आईएएस का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस वैसे भी इसमें जितने क्वेश्चनों का कलेक्शन किया हुआ है सब किसी न किसी एग्जाम में ही पूछे हुए हैं, इसलिए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो आज इसी क्वेश्चन के साथ हमारा ये जो क्वेश्चन आंसर है इसे हम समाप्त करते हैं। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जो विद्यार्थी क्वेश्चन का पीडीएफ चाहते हैं वो अपना व्हाट्सएप नंबर दीजिए, हम लोग एक ग्रुप चलाते हैं, इसमें मैं आप लोगों को ऐड कर दूंगा तो आप लोगों को क्वेश्चन भी मिल जाएगा। और क्वेश्चन आप लोग पहले सॉल्व कर लीजिए, क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद में शाम में डिस्क्रिप्टिव वीडियो बना करके मैं उसका आंसर दे दूंगा। अभी लॉकडाउन के चलते जो है ये परेशानियां हैं, हम लोग तैयारी को कैसे कंटिन्यू रखें, सबसे महत्वपूर्ण समस्या ये है। इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ये चीज़ चालू किया है। इसमें आप लोगों को दिन में क्वेश्चन मिल जाएगा, आप लोग सॉल्व कीजिए और शाम में मैं वीडियो बनाकर उन क्वेश्चन का डिस्क्रिप्टिव जो है आंसर देने का प्रयास कर रहा हूँ। तो चलिए इतनी ही बातें करके आज के इस वीडियो का द एंड करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you very much.